अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों, आज की ये वीडियो मैं Pakistan और England के मैच के बारे में बना रहा हूँ। तो आज हम बात करेंगे कि Pakistan को वो वो क्या क्या काम करने होंगे जिसकी वजह से Pakistan England से मैच जीत जाए। सबसे पहले तो हमने टॉस जीतकर बैटिंग का फ़ैसला करना है। तो बैटिंग करते हुए बाबर और रिजवान जो हैं वो ज़ाहिर है ओपनर ही आएंगे और तो किसी को मतलब ओपनिंग का चांस नहीं मिल सकता। तो उनको चाहिए कि अपना जो है पावर प्ले में ज़्यादा से ज़्यादा रन्स बनाने की कोशिश करें। उसके बाद जो मोहम्मद हारिस हैं उसके पास भी मौका है कि वो भी अच्छे से अच्छे रन्स बनाए। तो रन्स का जो टारगेट है ज़्यादा से ज़्यादा तकरीबन 200 के करीब देना चाहिए England को, या 80-90 तो कम से कम होना चाहिए। उसके बाद अगर हमें बॉलिंग का मतलब चांस मिलता है तो हमें चाहिए कि England को ज़्यादा से ज़्यादा 60 या 55 तक जाने दें, इससे ज़्यादा नहीं जाने देना चाहिए। तो हमारी जो बॉलिंग है वो बहुत अच्छी है, मुझे उम्मीद है कि इससे ज़्यादा नहीं करने देंगे 50 से ऊपर या 60 से ऊपर। तो जो भी हो, इस जो फाइनल है इसमें सारी जो टीम है उसको अपना काम करना होगा। ये नहीं कि सिर्फ बाबर या रिजवान कर जाएं या मोहम्मद हारिस कर जाए या बॉलिंग में रऊफ़ या शाहीन शाह अफरीदी करे, जो दूसरे भी बॉलर्स हैं उन सबको अपना अपना काम करना चाहिए, तभी हम मैच जीत सकेंगे। तो टीम वर्क करना होगा और सख्त मेहनत करनी होगी। ये नहीं कि सिर्फ मतलब कि टॉस जीत कर शुरू हो जाना है जी। एक प्लानिंग के तहत एक टारगेट सेट करना होगा, एक गोल बनाना होगा कि यहाँ तक हमने मैच को ले जाना है। इसके अलावा जो दूसरे एक्सपर्ट हैं स्पोर्ट्स के, वो भी कह रहे हैं कि Pakistan जो टीम है इस वक्त फॉर्म में है, उनमें जीतने की मतलब कि चांस हैं, Pakistan जीत सकता है ये फाइनल। तो देखा जाए तो जिस तरह England ने इंडिया को हराया है, तो उस तरह से अगर उनकी परफॉर्मेंस देखी जाए, उनकी फील्डिंग, उनकी बॉलिंग और उनकी बैटिंग, खासकर बैटिंग बहुत ख़तरनाक है Pakistan के लिए। तो उस बारे में Pakistan को सोचना चाहिए। हालांकि Pakistan के अच्छे अच्छे बॉलर भी हैं, लेकिन फिर भी England जो है, एक इंडिया एक छोटी टीम नहीं है, उसके साथ खेल कर अच्छा खेल कर फाइनल में पहुंची है। तो बाबर के लिए एक मतलब मुश्किल खड़ी कर सकते हैं England वाले। तो बहरहाल हम सब ने Pakistan टीम के लिए दुआ करनी है कि वो जीत।